दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त मनीष और आप देख रहे हो आपका अपना यूट्यूब चैनल Desi farming. दोस्तों सबसे पहले आप इस छोटी सी क्लिप को देखिए, फिर हम आपको बताते हैं कि आप जो अंडों के लिए मुर्गियां पालते हो उनको क्या नहीं खिलाना चाहिए, वरना आपका बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। दोस्तों आपने अभी इस क्लिप को देखा, यानी कि इस छोटे से वीडियो को देखा। ये हमारे पास में ही एक फार्म था जो कि मुझसे बच्चा लेकर के गए थे और मुझे इनसे अंडे लेने थे, ठीक है, ताकि हम अपनी हैचरी को विधिवत चला सकें। लेकिन इन्होंने बस एक छोटी सी गलती कर दी। जब इनकी मुर्गियां जो हैं अंडे पर आ गईं, ठीक है, तो अंडे पर जो आ गईं, ठीक है, और अंडा देने लगी, और शुरुआत में ही इनको लगभग जब अंडे मुर्गियां देने लगती हैं तो लगभग इनको डेढ़ सौ अंडे तक मिलने लगे। मुर्गियां जो थी इनकी पाँच सौ के आसपास टोटल मुर्गियां थीं और डेढ़ सौ अंडे लगभग इनको मिलने लगे। और इसके बाद में इन्होंने जो है थोड़ा सा सिस्टम बिगाड़ दिया, जिसकी वजह से इनकी जो मुर्गियां हैं वो अंडे देना बिल्कुल ही बंद कर दिया। और इस समय इनका लॉस होने लगा, क्योंकि जब इनसे अंडे नहीं मिल रहे थे तब इन्होंने क्या किया, मजबूरन एक महीना डेढ़ महीना दाना खिलाने के बाद में इनसे कोई भी इनको प्रॉफिट नहीं हुआ। उसके बाद में इन्होंने इन सभी मुर्गियों को बेच दिया, ठीक है, और इस फार्म को बंद कर दिया। बाकी और दूसरी पोल्ट्री फार्मिंग इन्होंने करने की सोच। इसके अलावा दोस्तों यदि आप मुर्गी पालन को या अंडे के लिए व्यवसाय करना चाहते हो तो हमने अपनी पीडीएफ ई बुक में सारी जानकारी दी है कि कैसे क्या आपको मुर्गी पालन करना है। तो उस पीडीएफ ई बुक का हम इंट्रो देख लेते हैं, इसके बाद वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
दोस्तों यदि आप मुर्गी पालन कर रहे हो या करने वाले हो तो यह पीडीएफ ई बुक आपके बहुत काम आ सकती है। इस पीडीएफ ई बुक में आपको देसी मुर्गी पालन, बॉयलर मुर्गी पालन और लेयर मुर्गी पालन की 99% जानकारी मिल जाएगी। इस पीडीएफ ई बुक में आपको मुर्गियों का फार्म बनाना, मुर्गियों की प्रजाति, चूजे की ब्रूडिंग, सर्दी गर्मी बरसात में मुर्गियों की देखरेख, चूजे को एक दिन से बड़ा होने तक पालने का तरीका, फार्म मैनेजमेंट, मुर्गियों की बीमारी कारण इलाज और उनकी दवाएं, मुर्गियों की वैक्सीनेशन, मुर्गियों का फीड फार्मूला और उनकी मार्केटिंग आदि बातों को शामिल किया गया है। इस पीडीएफ ई बुक की कीमत एक सौ दस रुपये है। यदि आप इन्हें अलग अलग खरीदना चाहते हो तो देसी मुर्गी पालन इक्यावन रुपये, बॉयलर मुर्गी पालन बावन रुपये और लेयर मुर्गी पालन तिरपन रुपये है। यह पीडीएफ ई बुक अभी सिर्फ हिंदी में उपलब्ध। आप गूगल पे, फोन पे, अमेजॉन पे, पेटीएम या किसी अन्य यूपीआई से nine two three six six two three eight eight three पर पेमेंट करके पेमेंट स्लिप या उसका screenshot nine two three six six two three eight eight three पर व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर भेजें। अधिक जानकारी के लिए पीडीएफ लिखकर nine two three six six two three eight eight three पर व्हाट्सएप पर मैसेज करें।
तो ऐसा क्यों हुआ जिसकी वजह से ये मुर्गियाँ अंडे देना बंद कर दिया और फिर दोबारा अंडे उन्होंने उतने पर्याप्त मात्रा में नहीं दिए? क्या खिलाया इस वीडियो में हम बताएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। चैनल पर नए आए हो और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। अगर जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिए। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों अभी जो आपने क्लिप देखी तो एक हमारे फार्मर हैं, ठीक है, उन्होंने लोन लेकर के इस व्यवसाय को शुरू किया था। तो उन्होंने हमसे बच्चा लिया। जो बच्चा था वो 28 फरवरी को इनके पास गया, तो मार्च के आसपास मान चलिए, मार्च की शुरुआत ही समझ लेते हैं, मार्च में इनको हमने बच्चा दिया। तो 28 फरवरी को बच्चा मान चलिए इनके पास गया और जो सोनाली मुर्गी थी और अंडे जो देती हैं ये साढ़े चार महीने में अंडे देना स्टार्ट कर देती हैं। लेकिन साढ़े चार महीने में अंडे देना कब स्टार्ट करती हैं? जब इनको चौथे महीने से, फोर्थ मंथ से जब इनको आप लेयर फेज वन आप खिलाने लगोगे, यानी अच्छा फीड आप इनको देते रहोगे तो यह साढ़े चार महीने में अंडे देना स्टार्ट कर देती हैं। तो लगभग ऐसे ही इन्होंने साढ़े चार महीने में अंडे देना स्टार्ट कर दिया था। तो मुझे पूरी उम्मीद थी कि यहाँ से हमें अंडा मिल जाएगा अपनी हैचरी के लिए, हमारी हैचरी भी बराबर चलती रहेगी। तो लगभग इन्होंने चार महीने तक पाले। तो शुरुआत में जो अंडे देती हैं तो छोटे दे देती हैं, लेकिन जब ज़्यादा छोटे दे रही थी, एकदम शुरुआत ही किया था, तो अपना इनसे हम बोल दिए कि भाई इस अंडों को जो है मार्केट में बेचते रहो ताकि दो चार रुपये आते रहें। तो पाँच महीने तक की तो आप ये सोच ही लो कि हमें मतलब इनसे कोई भी प्रॉफिट नहीं मिलेगा। उसके बाद में जब अंडे देना स्टार्ट करेंगी तो अंडे का साइज भी ठीक होगा और मार्केट में बेचो या किसी हैचरी वाले को दो तो उनसे भी हमें रेट भी सही मिलेगा। तो लगभग पाँच महीने हो चुके थे और अंडे ठीक ठाक देना स्टार्ट कर दिए थे। तो लगभग पाँच से साढ़े पाँच या छः महीने तक इन जो अंडे थे इनके आ गए थे लगभग डेढ़ सौ, यानी कि लगभग पाँच सौ मुर्गियाँ थी और डेढ़ सौ अंडे पर आ चुकी थी। इसी समय इन्हों इनसे एक गलती हो गई। गलती ये हो गई कि इन्होंने लोन ले रखा था। अब इनका पूरा सिस्टम लोन से ही था कि जब आपके पास दाना ख़त्म हो जाएगा तो आप जो लोन का पैसा है, ठीक है, बैंक से और अप्लाई करोगे तो वो आपको और लोन दे देंगे, मतलब और पैसा आपको दे देंगे। टोटल बजट से वो थोड़ा-थोड़ा पैसा दे रहे थे, एक साथ पैसा नहीं दे रहे थे, जो भी इनका सिस्टम हो लोन का। तो इनका जो है टाइम से पैसा नहीं मिला। इस बीच में इन्होंने क्या किया, जो दाना था, ठीक है, वो इनका टूट गया। पहले लेयर फीड खिला रहे थे, इनका टूट गया कि आज नहीं कल पैसा मिल जाएगा, कल दाना ले आएंगे। तो पैसा उस समय था नहीं और इनको हमने काफ़ी जानकारी भी दी थी कि दाना जो है आप बिल्कुल ही मत छोड़िएगा, इनको अच्छे से दाना फीडिंग कराते रहिएगा। तो चलो एक दो दिन तो चल जाता है, कुछ भी आप खिला दो कोई दिक्कत नहीं। तो ये एक दो दिन के चक्कर में कि कल भाई परसों पैसा मिल जाएगा, दाना आ जाएगा, दो तीन दिन बाद पैसा मिल जाएगा, दाना आ जाएगा। तो जो है इनका दाना नहीं आ पाया। तो इन्होंने क्या किया, देखा कि मार्के मार्केट में आप देखोगे तो चावल, ठीक है, चावल से संबंधित काफ़ी चीज़ें सस्ती मिल जाती हैं। चावल आपको सस्ता मिल जाएगा। चावल का कन होता है जो कुछ धनकुट्टी होती हैं, ठीक है, चावल जिसमें से निकाले जाते हैं, तो वो भी मतलब सस्ता मिल रहा था। चावल में एक चीज़ और आती है, जो पालेसर चलते हैं उनमें पॉलिश होती है, ठीक है, तो पॉलिश भी सस्ती मिल जाती है। तो इनको कहीं से कन मिल रहा था, ठीक है, तो कन जो है ले आए, तो इन्होंने मुर्गियों को कन खिलाना शुरू कर दिया, जिसमें भूसी और चावल के टुकड़े दोनों ही मिक्स होते, इसको कन बोलते हैं, ठीक है। तो ये इन्होंने कन खिलाना शुरू कर दिया। तो जब इनका दाना टूट गया तो भाई जैसे ही दाना इन्होंने बंद किया तो उस दिन तो मान लो अंडे इनको पर्याप्त मिले, दो तीन दिन तक भी पर्याप्त अंडे मिले, लेकिन जब दाना इनको सही से फीड नहीं मिल पा रहा था, ठीक है, तो अंडे देना कम कर दिए। लेकिन लगभग इन्होंने एक महीना बीत गया, एक महीने तक ये अच्छा फीड यानी लेयर फीड नहीं ला पाए और उसको लगातार जो है गेहूँ धान का जो है कन वो खिलाते रहें। जब ये लगातार धान का धान का कन खिलाते रहें, ठीक है, तो चलिए कोई बात नहीं, कन खिलाया, इनका पेट भरते रहे जैसे तैसे करके। उसके बाद में जब इनको पैसा मिला तब ये दाना लेकर के आए। जब ये दाना लेकर के आए, ठीक है, अब जब कन इनको खिला रहे थे तो इस बात ध्यान दीजिए कि मान लीजिए अगर 500 मुर्गियां हैं, पिछले वीडियो में हमने बताया था कि कम से कम 150 ग्राम एक मुर्गी को दाना चाहिए, देसी मुर्गी मिनिमम 100 ग्राम तो चाहिए ही चाहिए, लेकिन 100 से 150 ग्राम इनको दाना चाहिए। लेकिन अब इन्होंने क्या किया, जैसे मान लीजिए थोड़ा सा दाना डाला आपने, वो तनक देर में भूखी है तो तनक देर में खा लिया, तो इधर तो कन चलता रहा चलता रहा। उसके बाद में जब ये दाना लेकर के आए, ठीक है, दाना लेकर के आए, तब क्या हुआ कि दाना इन्होंने खिलाना शुरू कर दिया। तो लगभग आठ दिन दस दिन उन्होंने दाना खिलाया, लेकिन जब एक बार टूट जाता है अंडे देना मुर्गियों का, तो क्या होता है कि दोबारा अंडे पर आने के लिए मिनिमम आठ से दस दिन या पंद्रह दिन लग जाते हैं। अगर फीड अच्छा खिलाओगे तो आठ से दस दिन में दोबारा अंडे देना स्टार्ट कर देती हैं और आपको लगभग दस से पंद्रह दिन में आपको फिर से भरपूर अंडे मिलने लगते हैं। तो इन्होंने लगभग पंद्रह बीस दिन, पच्चीस दिन, तीस दिन, एक महीने तक इन्होंने दाना खिलाया, लेकिन वो अंडों पर नहीं आई, यानी दोबारा जो अंडे नहीं दे रहे। पाँच सौ मुर्गियाँ तीस चालीस पचास तीस चालीस पचास अंडे ही हो रहे थे। सोचो कितना बड़ा यहाँ पर लॉस होगा। अब बीच में जब मैं अंडे लेने गया, थोड़े बहुत जो भी अंडे हो रहे थे तो लेने गया, तो इनसे हमने फिर कुछ बातें पूछी और बताई। हमने पूछा कि फीड जो है कितना दे रहे हो? कह रहे पचास किलो दे रहे हैं। हमने कहा ठीक है, पाँच सौ मुर्गा मुर्गियों पर पचास किलो फीड ठीक है, लेकिन अगर मुर्गा मुर्गी ज़्यादा है पाँच सौ से तो फिर वहाँ पर पाँच मतलब पचास के जी फीड पर्याप्त नहीं है। दूसरी गलती, सुबह 25 किलो लगाते और शाम को 25 किलो लगाते। अब 500 मुर्गियां रात भर की भूखी, 500 प्लस मुर्गियां रात भर की भूखी, आप 25 किलो दाना डालोगे तनक देर में वो खा करके मुंह में भर लेंगी, क्योंकि भूख लगी है वो खाएं भले ही कम, लेकिन वो क्या है, भूख की वजह से वो पूरा दाना जो है भर लेती हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे उनके जो आ, गले में बहुत सारा दाना इनके इकट्ठा करके भर लेती हैं।
तो ये जब भी दाना डालते हैं थोड़ी देर में वो खा लेती। तो इससे जो होता क्या कि इससे जो है वो मुर्गियां पूरी तरह से उनका पेट नहीं भरता था। तब इनको हमने बताया कि आप पहली चीज़ तो गलती यही कर रहे हो कि आप जो है इनको दाना, जब भूखी हैं मुर्गियां, आपको इनको थोड़ा दाना नहीं डालना है, आप जितना डिब्बा है कस के भर दो कि खाओ कितना खाओगी, सिर्फ एक दिन दो दिन आप भरिए दाना खाना ये छोड़ देंगी, सिर्फ उतना दाना खाएंगी जितना इनको ज़रूरत है। और ऐसे क्या होता है, चाहे आप मनुष्य की बात कर लें, अगर आपको भूख बहुत लगी और कोई चीज़ आपको मिलने को है कि लाओ इकट्ठा करके कस के हम ले लें, पता नहीं बाद में हमको मिले कि नहीं मिले। सेम मुर्गियों में ही कंडीशन थी, जब दाना आप डालोगे पता नहीं इनको बाद में मिले ना मिले, मार कस के भर लिए, ठीक है। लेकिन जब इनको पर्याप्त दाना पड़ा रहेगा तो वे उतना ही खाएंगी जितनी इनको ज़रूरत है। ये भरेंगी नहीं गले में कस के मुंह में भर लें, ठीक है, इनके अपना गले में जो पोटा होता है वहाँ भर जाए कस के, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, फिर जितना ज़रूरत हो उतना खाती रहेंगी। तो एक गलती यहाँ पर ये कर रहे थे कि इनको सही से फीडिंग नहीं करा रहे थे। दूसरी चीज़ जब हमने कहा तो इन्होंने फिर भी आठ दिन दस दिन तक इन्होंने खिलाया दाना, लेकिन फिर भी अंडे पर नहीं आई। इसके अलावा दोस्तों हमने इनके फार्म में एक कमी और देखी। जब इनके फार्म पे मैं गया, ठीक है, तो मैंने इनसे जानकारी ली कि जो आपके फार्म की है वो साफ़ सफाई कैसे क्या करते हो, तो इन्होंने बताया कि फार्म की सफाई हफ्ते पंद्रह दिन में हो जाती है। लेकिन फिर भी इनसे हमने गहराई से पूछा कि आप किस तरह से फार्म की सफाई करते हो, क्योंकि मुझे जहाँ तक लग रहा था कि इस तो इसमें भूसी नहीं पड़ी थी और बरसात का मौसम था तो काफ़ी जगह चारों तरफ इनके पानी भरा रहता था, तो अंदर भूसी वगैरह नहीं पड़ी रहती थी। और जब से इन्होंने मुर्गियां डाली शायद एक दो बार अच्छी तरह से भूसी डाल के हटा करके दोबारा भूसी डाली हो। तो क्या हुआ था कि जो फार्म था उसमें मतलब मुर्गियां बैठती जाती है और बीट जो है वो ज़मीन में चिपकती जाती है। तो ऐसा हमें लगता है कि हमारी फार्म गंदा नहीं है, लेकिन जो बीट है वो इसकी परत दर परत वो बनती चली जाती है और परत लगभग इतनी इतनी मोटी हो जाती है। और जो बीट ये करते हैं इसके नीचे फिर अमोनिया गैस बनने लगती है और जब इस गंदगी को साफ़ नहीं करेंगे वो बर्ड को नुकसान करती है और बर्ड को जब नुकसान करेगी तो निश्चित है कि वो अंडे जो है सही से नहीं देंगी। अगर फार्म की साफ़ सफाई अच्छे से कर दो तो देखोगे कि आपको 10-15 दिन के बाद जल्द से जल्द आपको अंडे मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो एक कमी हमारे इनके फार्म के अंदर ये सबसे बड़ी नज़र आई। मुर्गियों को ले जा कर के डॉक्टर के पास भी दिखाया पर वो भी नहीं समझ पाए। लेकिन एक बात उन्होंने ये बात कही कि भाई इन्होंने क्या खिलाया था, तो उन्होंने कन। तो ये चीज़ सबसे यहाँ पर गलत हो गई। जब एक महीना डेढ़ महीना सब कुछ मैनेज करने के बाद भी अंडे नहीं दे रही थी तो ये रिजल्ट निकल के आया कि जो मुर्गियों को कन खिलाया जाता है चावल का या फिर पालिश खिलाई जाती हैं, उन मुर्गियाँ वो मुर्गियाँ ख़राब हो जाती हैं। वो मुर्गियाँ ख़राब क्यों हो जाती हैं? अब चूंकि इसमें कुछ ना कुछ ऐसा होता है जिसकी वजह से इनकी ओवरी ख़राब हो जाती है, जहाँ से अंडा रिलीज़ होता है, अंडा निकलता है, वो ख़राब हो जाती हैं। अगर ओवरी ख़राब हो गई तो वहाँ पे अंडा नहीं बनेगा और अंडा बनेगा नहीं तो अंडा आएगा कहाँ से। तो चीज़ ये रही मेन इसमें कि जो इन्होंने कन खिलाया ठीक है, तो कन जो खिलाया उसकी वजह से जो मुर्गी थी वो पूरी तरह से बेकार हो गई। मतलब अब वो जो मुर्गियां थी कुछ सही रहीं, बाकी ख़राब हो गई, अंडे उनसे अब ना के बराबर मिलने वाले थे। बाकी दोबारा शायद कोई ट्रीटमेंट किया जाता, इन्होंने जबकि ट्रीटमेंट भी किया, कुछ दवाइयाँ भी दी, लेकिन दोबारा वो अंडे पर नहीं आई, वो पूरी तरह से मुर्गियाँ ख़राब हो चुकी थी। और लगभग उनको बाद में फिर उनको जो भाव उन्होंने बेचा हो बाद में सारी की सारी मुर्गियाँ बेच दी। तो इस वजह से इस तरह से ये वाला फार्म भी बंद हो गया। तो आपको इन्हीं सभी बातों का ध्यान रखना है। हम जो कमियां देखते हैं वो बताते हैं, उन्हीं कमियों को आपको सुधारना है कि ऐसी गलतियां नहीं करनी है, क्योंकि आपके पास नॉलेज नहीं है और नॉलेज या तो फिर आप लेना नहीं चाहते हो। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी। यदि आप इन चीज़ों को आपने सुधार लिया तो आप आगे भी अपना फ्यूचर में भी फार्म लगातार चला सकते हो और अच्छा मुनाफा भी कमा सकते हो। तो ये छोटी सी जानकारी थी। उम्मीद है मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। और अगर मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हम आपको एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ।